अब देखो इस सवाल को देखो, एक कक्षा में तीस विद्यार्थी है, भाई की सोगन, ये एक ऐसा प्रश्न है मजेदार, इससे पहले आपने सवाल नहीं पढ़ा होगा। अब देखिएगा, समझे, नोट कीजिएगा, बड़ा आनंद आएगा कि एक कक्षा में तीस विद्यार्थी हैं जिनमें लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से दुगनी है, लड़कियां डबल है भाई। श्रेणी में ऊपर से महेश का बारहवां स्थान है, ठीक है भाई मैं मान गया। यदि सात लड़कियां महेश से ऊपर हो तो महेश से पीछे श्रेणी में कितने लड़के हैं? देखो गजब गजब। देखो पहले तो हमें पता चले कि टोटल तीस लड़के विद्यार्थी हैं, लड़कों में और लड़कियों में टोटल संख्या कितनी है। तो लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से दुगनी है। मान लो अगर लड़का एक है तो लड़कियां दो हैं। अब अगर मैं ओरिजिनल में बात करता हूं तो मेरे पास लड़कों की संख्या एक, लड़कियां दो, तो मेरी स्कूल में तो बंदे कितने बेटा तीन, लेकिन एग्जामिनर बोल रहा है भाई बाबू तीस है, तीन बराबर तीस तो एक बराबर दस, तो लड़के तो हो गए दस और लड़कियां हो गई बीस। अभी तक तो यह क्लियर हुआ। अब क्या बोल रहा है, यदि महेश ऊपर से बारहवें स्थान पर हो, भाई ये जो है बारहवां स्थान है और यहां पर ऊपर से महेश है। अब महेश अगर बारहवें स्थान पर है पंक्ति में, तो महेश के ऊपर जो लड़के और लड़कियां होंगी वो टोटल ग्यारह होंगे कि नहीं होंगे? भाई महेश के ऊपर मिक्स है पूरा, लड़के लड़कियां। अब ग्यारह में से सात लड़कियां महेश के आगे है, यानी जो गर्ल्स है वो कितनी है सात, तो बॉयज कितने हो जाएंगे बेटा चार। ये बात समझना, मैं वापस बोल रहा हूं, पूरी पंक्ति में ऊपर से महेश का बारहवां स्थान है। अगर हम ऊपर से बारहवीं पोजीशन पर हैं तो हमसे ऊपर टोटल कितने बंदे होंगे, ग्यारह बंदे होंगे। ग्यारह में से सात तो लड़कियां ही हैं, तो बचे चार वो लड़के हुए। अब पूछा क्या है, तो महेश से पीछे कितने लड़के हैं। अब यार एक बात बताओ यार, एक बात बताओ, लड़के यानी बॉयज तो है टोटल दस, जिसमें से चार लड़के इसके ऊपर है और एक खुद महेश यानी पांच, तो दस में से पांच तो महेश तक है, तो नीचे कितने बचेंगे पांच, तो महेश के पीछे जो लड़कों की संख्या होगी वो होगी बेटा पांच, तो ये पांच जो होगा वो आपका आंसर होगा। अगर ये पूछ लेता कि महेश के पीछे लड़कियों की संख्या बताइए, तो महेश के आगे लड़कियों की संख्या है सात, टोटल लड़कियां बीस है, सात घटा दूंगा कितना आ जाएगा बेटा तेरह आ जाएगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई? ये एक अच्छा क्वेश्चन था, समझने लायक क्वेश्चन था। पहले कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ समझ में आया कि नहीं आया।